मैं कभी हारता नहीं हूँ या तो जीता हूँ या जीता हूँ सफल होने के लिए जिम्मेदारी के शक्ती को अनुनें जरूर अपने जीवन में उतारा होई कि सादू चलते चलते बेटी को देखा लड़की को देखा वो भाफ रही थी उस लड़के को पाहिच को दर्शन कराने ले जा रही थी उपर तो साधू ने उससे कहा बेटी थक गई होगी बहुत बोज उठा रखा है बेटी तुम थक गई होगी बहुत बोज उठा रखा है लड़की ने जो जवाब दिया मैं भूलता नहीं लड़की कहती है बाबा बोज तो आपने उठा रखा है पोटली का ये तो मेरा भाई है जि वत्र मतलब सभी जगह पे सरवदा मतलब हमेशा हर समय, सरववस्था की मतलब हर परिस्थिती के अंदर ये दिम्मेदारी लेने वारे लोग प्रगती करते ही करते हैं। और्टो मोबिल सेक्टर में ये कंपनी जो है मारूती सुजुकी यहां पे एक वर्कर काम किया करते थे इश्वर्ट सिंग ये वर्कर के लेवल पे थे और इन्होंने बहुत जिम्मेदारी ली और देखा के उनके अंदर प्रगती करने की बहुत शमताएं थी उन शमताओं को क्यांiben कप्सने उनके आगे बढ़े हैं आज सब जानते हैं ईश्वर्ट सिंग हरयाना इंडस्ट्री नाम की इस कंपनी के मालिक है जो करोडो करोडो का कहीं करोडो हजारो करोडो का टर्नूबर कर रही है एक worker से एक company के CMT chairman होने तक इन्होंने जो शुरुआत की ना इनके पास खेट थे, ना पैसा था, ना धन था, ना किसी और की इनके पास में कोई support था एक ऐसे स्थर से ही उठकर के निकले, जो की अपने आप में बहुत सराहनिये हैं तो एक ये करांतिगारी जो परिवर्तन जीवन में आया, ये किस्से आया, केवल एक सिधानत है जो हर एक विक्ति को समझना चाहिए अपने जीवन में जिम्मेदारी की शक्ती है सफलता के कहीं सूत्रों में आज हम आपके साथ दूसरा सूत्र लिने जा रहे हैं और दूसरा सूत्र है आभार पत्रे का, आभार पत्रे का या तो आभारी होंगे या आभारी होंगे आभार पत्रे का ये वो पत्रे का है जो आपको रोल शाम को सोने से पहले 15 में टिकना चाहिए कि आज मेरे जीवन में अच्छा क्या हुआ, आज मेरे जीवन में क्या अच्छा घटित हुआ, जानते हैं, या तो विक्ति आभारी होगा, या भारी होगा, आभार विक्ति, आभार प्रकट करने वाला विक्ति हमेशा बहुत हलका मैसूस करता है, और वो कभी चिंता नहीं कर करने में कभी देर नहीं लगानी चाहिए अबहर पत्र का ज्यान दीजेगा कुछ लोग कहते हैं जो भी मेरे पास सब बकवास है और कुछ लोग कहते हैं जो भी मेरे पास है मेरे लिए खास है आप क्या चाहते हैं आपके आसपास क्या आए सब बकवास है या खास है या आपक सफलता का सूतर क्या है आपहर पत्रेकार रोज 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 अपने दिन चर्णे हमें डाल दीजिए सोने से पहले 15 मिनिट करके लिए रोज देखिए कि आज मैं किसको धन्यवाद करना चाहता हूँ रोज कम सिकंपांच लोगो धन्यवाद करिए धन्यवाद करेंगे तो आप अपने आप होगा अंग्रेजी में कहते हैं या तो आप ग्रेट फूल होंगे या आप ग्रेट फूल होंगे ग्रेट फूल नहीं बनना है ग्रेट फूल बनना है हमारे को आभार वेक्ट करना है रोज शाम को 15 मिनिट छोने से पहले सफलता के कहीं सूतर है पर आज हम सफलत कि तीसरे सुत्र की आपसे चर्चा करने जा रहे हैं और तीसरा सफलता का सुत्र है जिंदेगी चुनावों का परिणाम है जिंदेगी चुनावों का परिणाम है जी हाँ ध्यान दीजेगा लोकसवा के या राजय सवा के चुनावों के बात नहीं कर रहा हूं मैं आपके मनस्थिती को दोश देते हैं मनस्थिती में सुधार नहीं लाते हैं चुनाव करना चुनाव करना ये आपी का चुनाव है चुनाव करने के लिए किसी और पर नर्बर रहने के वशकता नहीं अगर आप अपने जियों में परिवरतन लाने को तयार नहीं तो कोई नहीं ला सकत एक खुबतुरत बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ, कहते हैं कि मैं लगा रहा ताउम्र परस्थितियां बदलने को गालिब, मैं लगा रहा ताउम्र परस्थितियां बदलने को गालिब, जिस दिन मनस्थितियां बदली उसी वक्त परस्थितियां बदल गई, तो जानते है परस्थितियां बदलने के लिए परस्थितियां बदलने के लिए परस्थितियां बदलने के लिए पहले मनस्थिति बदले जिस दिन मनस्थितियां बदलेगी परस्थितियों पर खुद बखुद असर आ जाएगा लोग परस्थितियां बदलना चाहते हैं, लोग अपना बॉस बदलना चाहते हैं, कोई शॉप फ्लोर बदलना चाहता है, कोई अपनी वाइफ बदलना चाहता है, कोई अपनी लाइफ बदलना चाहता है, जिंदगी चुनावों का परिणाम है, अच्छे विचार का चुनाव चाहते हैं या दोश लगाना चाहते हैं ये चुनाव आपका है कटिन परिस्थिती के अंदर कुछ लोग दोश लगाते हैं और कुछ सीखना शुरू कर देते हैं आप सीखना चाहेंगे या दोष लगाना चाहेंगे, ये चुनाव भी आपका है कटिन परिस्थिती को आप कैसे देखते हैं कटिन परिस्थिती आपके लिए एक मजबूरी है या जरूरी है, जिस वेक्ति के लिए मजबूरी है, कंदे जुख जाएंगे, शरीर जुख जाएगा परिशान होगा कमदोर होगा दुखी लगेगा लेकिन जो कहेगा नई नई ये चुनावती है जरूरी है ये जरूरी है कटनाई नहीं है ये चुनावती है अच्छे शब्दों का चुनाव किया चुनाव अच्छे विचारों का किया चुनाव अच्छे शब्दों का किया जो लोग कहते हैं परिशानी है वो परिशान हो जाते हैं और जो लोग कहते हैं चुनावती है वो खड़े हो के सामना करते हैं अच्छे शब्दों का चुनाव करिए लिंदेगी चुनावों का परि इसी प्रकार बोलेगा लेकिन जो वेक्ति के लिए ये नौकरी बंधन हो जाएगा उसके लिए वो यहां पर जीवन समर्पित करेगा और यहां से मैक्सिमम लाब भी ले करके जाएगा जानते हैं कंपनी में ग्रोथ भी होती है आउट आफ टर्न ऐसे आदमी की जो जिन्दग आपको करना है कि ये कठनाईयों को आप क्या कहना चाहेंगे ये पहली है या समस्या है अगर आपने का पहली है तो सॉल्व कर लेंगे और अगर आपने का समस्या है तो प्रशन चिन्ने बन जाएगा जिन्दगी चुनावों का परिणाम है आपको जिन्दगी क्या लगती ह आपको चुनना है जिन्दिगी चुनावों का परिणाम है ये विचार आपको चुनने है हाँ जिन्दिगी चुनावों का परिणाम है आप अपने संसकारों को चुनिए आपके संसकार से बनता है आपका विचार आपके विचार से बनता है आपका विवार आपके वेवार से आता है आपका आचार आपके आचार से बनता है आपका प्रचार आपके प्रचार से बढ़िया होता है आपका वेवार तो पहले संसकार और फिर आता है वेवार और उससे बनता है वेवार और उससे बनता है आचार और फिर होगा प्रचार और तभी आएगा व्यापार अगर बढ़िया व्यापार चाहते हैं तो बढ़िया संसकार और विचार ठीक करना होगा जिन्देगी चुनावों का परिणाम है चुनना आपको है आपके लिए कोई और नहीं चुनेगा लोग कहते हैं मुझे मौका नहीं मिला मुझे अफसर नहीं मिला ये मौका और अफसर आपको कोई नहीं देगा ये आप ही को अपने आप उठाना है जंदेगी चुनावों का परिणाम है तो आज हमने सफलता के तीन सूतरों के चर्चा करी सीखने की इच्छा आपके अंदर होने चाहिए पढ़े लिखे होने से अच्छा है पढ़ते लिखते रहना देखिए स्लाइड पे ध्यान से पढ़े लिखे होने से अच्छा है पढ़ते लिखते रहना अनपढ़ वो नहीं है जो पढ़ नहीं पाते हैं बलकि अनपढ़ वो हैं, जो सीखना नहीं चाहते हैं, अनपढ़ वो नहीं है जो पढ़ नहीं पाते हैं, अनपढ़ वो है जो सीखना नहीं चाहते हैं, पढ़े रहने से अच्छा है कुछ पढ़ लेना, अगर ऐसे ही पढ़े रहोगे, तो आगे चलके और पढ़ेगी, इसल पड़े लिखें होने से अच्छा है पड़ते लिखते रहना जाएंगे आप सीखना चाहेंगे या दोष लगाना चाहेंगे इस विडियो को देखने के लिए आपका बह। भूँथ धन्यवाद सबस्क्राइब करिये हमारे चैनल को और सफलता के और सूतरों को लगातार देखिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद